जब हम कॉलेज कर रहे थे तब तक ये वाली बात किसी को नहीं पता थी कि हम दोनों रिलेशन में है। दो मशीन से मैंने शुरुआत की स्टिचिंग सिखाने की। स्टार्टिंग में तो समझो कि हमारा फाइव थाउजेंड ऐसे मेरा पर मंथ इनकम था, पर धीरे धीरे जैसे जैसे हमारा कोचिंग बढ़ा तो वैसे हमारी इनकम बढ़ने लगी, जैसे कि टेन थाउजेंड, एटी थाउजेंड, फिर वन लाख। अब हम आपको बताएंगे कि यहाँ से हम Shark Tank में कैसे पहुँचे और Shark Tank में आने के बाद हमारे बिजनेस में कितना बदलाव आया।
आपको हमें देख के ये लग रहा होगा कि हम किसी शादी या फंक्शन से आ रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, हम सूरत से आए हैं। तो आज हम आपको ये बताने आए हैं कि एक छोटे शहर सूरत से शुरू हुई हमारी कहानी, सिर्फ दो मशीन से शुरू हुई हमारी कहानी कैसे Shark Tank पे पहुंची और कैसे हमने 8 करोड़ का रेवेन्यू इस साल क्लोज किया। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित।
मेरा नाम है प्रिया। आज हम आपको राजा रानी बनने की कहानी बताएंगे।
हाय, मेरा नाम है मोहित। जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं बेसिकली सूरत से आ रहा हूँ। मेरी कहानी की शुरुआत होती है एट्थ स्टैंडर्ड से। मैं आठवीं में था और हमारी घर की परिस्थिति बहुत ही वीक थी। एक्चुअली उस टाइम पे दो हज़ार आठ का समय चल रहा था और मंदी का माहौल था। तो उस टाइम पे मुझे आ, मेरी मम्मी एक्चुअली सिलाई मशीन का काम करती थी। बहुत मंदी होने के कारण मेरे पापा का काम भी बंद हो गया था डायमंड मार्केट में, तो वो बेसिकली दस पंद्रह हज़ार रुपये वहाँ से कमा रही थी और उसी से मेरा घर चल रहा था। तो सिलाई मशीन के साथ लगाव मुझे तभी से हुआ है। सिलाई मशीन के साथ मेरा नाता तब से है। जब भी आप ये समझो कि अगर मेरी मम्मी रसोई के लिए या किसी भी काम के लिए खड़ी होती थी तो उस टाइम पे मैं मशीन पे बैठ जाता था, मैं मशीन चलाने लग जाता। तो वहीं से मेरे को मशीन आने लगी थी। सिलाई मशीन पे लेस पट्टे का काम वो सब कुछ मैं करता था। ट्वेल्थ तक की मेरी जर्नी इसी तरीके से चली। हमारी घर की परिस्थिति, आर्थिक परिस्थिति बहुत ही वीक थी। तो उस ट्वेल्थ के बाद जब मैंने कॉलेज ज्वाइन किया, बीकॉम मैंने ज्वाइन किया, मेरे सारे दोस्तों ने बीकॉम लिया था, तो उन सबको देख के मैंने भी एक्चुअली बीकॉम ही ज्वाइन कर लिया। लेकिन बाद में मुझे पता चला, एक साल मैंने बीकॉम कंप्लीट किया तो मुझे पता चला कि ये मेरा मतलब ये इन फ्यूचर में इसको मेरा बिजनेस या मैं जॉब इस फील्ड में आगे नहीं कर सकता हूँ। तो टेलरिंग टेलरिंग का एक्सपेक्ट मुझे पहले से ही पसंद था, तो उसको मैंने अपनी लाइफ में चुना। और उस टाइम पे मेरा एक मतलब राजा रानी करके मेरा एक वेंचर स्टार्ट हो चुका था, राजा रानी कुटोर करके, जहाँ पे हम रेंट पे आउटफिट देते थे, बाई कस्टमर को कस्टमाइज करके आउटफिट प्रोवाइड करते थे। ये सब कुछ हमारा बिजनेस चल रहा था जो मेरे सिस्टर इन लॉ ने स्टार्ट कर दिया था। तो उनके साथ उस टाइम पे मेरी जर्नी में मैं बीकॉम के साथ साथ में तीन चार अलग अलग जॉब कर रहा था। ये सब कुछ मेरा उस दौर में चल रहा था। जैसे कि आठ से ग्यारह में कॉलेज का मेरा टाइम था, ग्यारह से एक के बीच में मेरा खाना वो सब कुछ होता था। एक एक बजे से पाँच बजे तक मैं एयरटेल में जॉब करता था, जहाँ पे मैं सिम कार्ड वगैरह के फॉर्म फिलअप वो सब कुछ करता था। पाँच से सात में मेरा टाइमिंग स्टिचिंग क्लास में मैंने ज्वाइन किया था, जहाँ पे मैं सीवण क्लास में सीखने को जाता था सिलाई का काम, और रात को आठ से सुबह आठ बजे तक मैं ब्लड बैंक में जॉब करता था। तो ये मेरी पूरी, पूरा मेरा रूटीन था जो मैंने एक डेढ़ साल तक फॉलो किया है। लेकिन इसके अलावा राजा रानी कुटोर जो मैंने आपको बोला, तो वहाँ पे मेरे सिस्टर इन लॉ की ये बहुत मतलब इच्छा थी कि उस बिज़नेस में मैं जुड़ूँ, फैशन फील्ड में मैं आगे बढ़ूँ। तो एक दिन क्या हुआ कि हमारा मतलब ये सब कुछ करते हुए मैं बहुत ही फ्रस्ट्रेट हो जाता था। मेरे को इतना मतलब कॉन्फिडेंस नहीं था, मैं मेरे को बीकॉम नहीं करना था, मेरे को ऐसा इस तरीके की जॉब्स नहीं करनी थी एक्चुअली। तो ये मेरे दिल में पहले से ही बैठा हुआ था। तो मेरा नेचर बहुत ही मतलब फिजिकली एंड नेचुरली मैं बहुत ही एग्रेसिव हो गया था। तो मेरी सिस्टर इन लॉ ने मुझे सजेस्ट किया कि एक काम करो, ये सब कुछ छोड़ो, हमारी हमारे शोरूम पे मैन्युफैक्चरिंग सेट है, सेल्स सेट है, ये स्टिचिंग का पार्ट हमारा बहुत ही वीक है। तो एक काम करते हैं कि तुम एक काम करो, एक सीवण क्लास ज्वाइन करो, जहाँ पे तुम अच्छे से स्टिचिंग को सीखो और फिर उसको हम अपने बिजनेस में इम्प्लीमेंट करेंगे। तो मैंने मतलब मैं पहले तो एग्री नहीं हुआ, लेकिन उनके कन्विंस करने के बाद मैं एग्री हो गया और मैंने सीवण क्लास ज्वाइन किया, जहाँ पे सत्तर लड़कियों के बीच में मैं अकेला ही सीखने के लिए जा रहा था। मेरे दोस्त मुझे ताने मारते थे कि तुम तो मतलब लेडीज़ वाला काम कर रहे हो, तो क्या करोगे, मतलब ज़िंदगी में कैसे आगे बढ़ोगे, ये सब कुछ होता था। लेकिन फिर भी मतलब मैं डटा रहा। मेरा ये सोचना था कि अगर मैं कुछ अलग नहीं करूँगा, दुनिया से हट के नहीं करूँगा, तो मैं आगे नहीं बढ़ पाऊँगा। ये तो मेरे दिमाग में क्लियर था। कहीं ना कहीं मुझे ये पता था कि अगर मैं इस जर्नी में मैं स्ट्रगल नहीं करूँगा तो मेरा जो मेरे जो फैमिली की कंडीशन है, मेरी जो आर्थिक परिस्थिति है वो सुधरने वाली नहीं है। तो मैं ये चाहता था कि मैं कुछ अलग करूँ, कुछ हटके करूँ, ताकि मेरी जर्नी में मैं आगे बहुत सारा पैसा भी कमा सकूँ, कुछ ऐसा भी काम कर सकूँ कि जिससे मुझे संतुष्टि मिले। सीवण क्लास में एक्चुअली मुझे प्रिया मैम मिली, स्टिचिंग क्लास जहाँ पे मैं बोल रहा हूँ, तो वहाँ पे मुझे प्रिया मैम मिली और वहीं से मेरी ज़िंदगी ने एक्चुअली 360 डिग्री टर्न लिया और वहीं से मेरे ज़िंदगी में बहुत सारे बदलाव आए। तो आगे की कहानी आपको प्रिया मैम बताएंगे।
अब मैं आपको ये बताती हूँ कि हम दोनों कैसे मिले और Raja Rani Coaching की शुरुआत कैसे हुई। पर उससे पहले आप मेरे बारे में भी थोड़ा जान लीजिए। जब मैं छोटी सी तब से अंदर से मुझे ऐसा था कि मुझे कुछ करना है, कुछ बड़ा करना है और कुछ अच्छा करना है। जब मैंने ट्वेल्थ पास किया तो तब मेरे पापा ने बोला कि बीकॉम करना है, बीबीए करना है, उसमें से कोई भी एक कॉलेज सिलेक्ट कर लो। तो तब मैंने बोला कि नहीं, मुझे ऐसे कॉलेज नहीं करनी क्योंकि मेरा ऐसा फिक्स है कि मुझे फैशन डिजाइनिंग की ही कॉलेज करनी है।
पर तब मेरी घर की परिस्थिति इतनी अच्छी नहीं थी कि मैं कॉलेज कर सकूँ। तो पापा ने तो बहुत फोर्स किया चार पाँच महीने तक कि नहीं कॉलेज तो करनी ही पड़ेगी। तो मैंने उसको क्वेश्चन पूछा कि कॉलेज क्यों करनी है? तो उन्होंने किया कि जब भी आप जब भी तेरा मैरिज होगा तो हमें वो बताना पड़ेगा ना कि एक कॉलेज ज़रूरी है करनी। तो तब मैंने अंदर से सोचा कि क्या ये सही है, पर मुझे ऐसा लगा कि नहीं, सच में ऐसा नहीं होना चाहिए। तो फिर मैंने घर से मना ही कर दिया कि नहीं, मुझे कॉलेज नहीं करनी है, मेरा फिक्स ही है। तो वो पाँच छः महीने के बाद उसने मुझे बोला कि यस, अब आपको जो करना है वो करो। तो उन्होंने मुझे कॉलेज तो नहीं करने दिया, पर उन्होंने बोला कि आप स्टिचिंग क्लास ज्वाइन कर लो। तो इसलिए मैंने स्टिचिंग क्लास ज्वाइन किया। वैसे आप सब लोगों को तो पता ही होगा कि छोटे शहरों में ऐसा ही होता है, लड़कियों को कॉलेज इसलिए भेजते हैं उसकी शादी में आसानी रहे। अब मैंने स्टिचिंग क्लास ज्वाइन कर लिया है और पहले से जब मैं छोटी थी तब से मुझे स्टिचिंग में इंटरेस्ट था, क्योंकि जब भी मैं कोई आउटफिट परचेस करने जाती थी तो मुझे ऐसा लगता था कि ए ए वाले आउटफिट में ए वाली नेक की पस नेक की पैटर्न मुझे पसंद है, दूसरे आउटफिट में मुझे कोई स्लीव पसंद होती थी, पर दोनों को मर्ज करके तो आउटफिट हमें दुकान वाले दे नहीं सकते हैं, ऐसा आउटफिट तो हमें खुद ही बनाना पड़ता है। तो इसलिए जब भी मैं क्लास में गई तो वहाँ से मैंने सारी चीज़ सीखी कि आउटफिट को कैसे बनाया जाता है। पर जब मैंने क्लास ज्वाइन किया तो मुझे ऐसा लगा कि जो हमें प्रॉपर फिनिशिंग चाहिए, जो फिटिंग चाहिए, उतना हमें सेटिस्फेक्शन क्लास में नहीं मिला, क्योंकि वो छोटा कोचिंग था तो वहाँ पे उतनी प्रॉपर मेथड नहीं होती है। तो तब मुझे वहाँ पे मोहित भी मिल गए थे। तो हम दोनों ने फिर डिसाइड किया कि हम कोई बड़ी कॉलेज में जाते हैं तो वहाँ पे हमें ये जो भी चीज़ है वो प्रॉपर सीखने को मिलेगी। तो तब हमने आई एन एफ डी में ज्वाइन किया, दोनों में दोनों ने हमने साथ में एडमिशन लिया। वहाँ पे हमने बहुत सारी चीज़ सीखी, जैसे कि कैसे गारमेंट बनाया जाता है, कैसे इलस्ट्रेशन होता है। पर फिर भी हमें एक पॉइंट और मिसिंग ही लगा कि स्टिचिंग कैसे की जाती है, हर एक साइज़ के हिसाब से कैसे उसका फिनिशिंग होना चाहिए। तो पॉइंट वहाँ पे हमें फिर भी नहीं मिला। फिर हमने धीरे धीरे, तब हमारा ऑलरेडी जो राजा रानी कुत्योर का बिजनेस है वो स्टार्ट हो चुका था, पर जब हम कॉलेज कर रहे थे तब तक ये वाली बात किसी को नहीं पता थी कि हम दोनों रिलेशन में हैं। पर जब हमने कॉलेज किया तो साथ साथ में हमने वो भी देखा कि जो चीज़ मुझे चाहिए तो वो सारी चीज़ें वो सारी चीज़ें वो सारी बातें मुझे मोहित में दिखने लगी कि यस, मुझे मेरा जो फ्यूचर है, मतलब मुझे जैसा लड़का चाहिए वो सब कुछ मुझे उसमें दिखता था। वो मेरी इतनी केयर भी करता था। तो इसलिए हमने वहाँ से धीरे धीरे हमारा रिलेशन स्टार्ट हुआ। बीच में मैंने कई बार पापा को बोला कि मुझे इस टाइप का ब्यूटी करना है, वहाँ पे जॉब करनी है, पर तब उन्होंने मुझे मना ही कर दिया कि जब भी तेरी शादी हो जाए उसके बाद तुझे जो भी करना है वो करना। तब हमने डिसाइड किया कि अब हम शादी करेंगे। तो वैसे तो पहले तो घर से लोग नहीं माने कि नहीं ऐसे शादी नहीं होगी, क्योंकि हमारे हमारे दोनों की कास्ट अलग अलग थी। फिर दो तीन महीने के बाद दोनों के फैमिली मान गए, तो उसके बाद हमारी शादी हो गई। अब शादी होने के बाद जो भी मुझे पहले से मेरे अंदर था कि मुझे करना है, तो ये सारी आज़ादी मुझे शादी के बाद मिली। पहले से मेरी एक ऐसी ख्वाहिश थी कि मुझे जो यहाँ पे जो मुझे प्रॉब्लम लग रही थी तो ये सारी प्रॉब्लम और सारे बच्चों को भी तो आ रही होगी, तो ये मुझे पसंद नहीं था। तो हम ऐसा तो हम ऐसा करें कि हम खुद स्टिचिंग सिखाना स्टार्ट करें। तो पहले मैं, पहले तो उन्होंने भी मना कर दिया कि नहीं, ऑलरेडी हमारा बिजनेस का सेटअप है तो हम ऐसा क्यों करें। पर धीरे धीरे वो भी मान गए कि यस तो हम करते हैं। तो स्टार्टिंग मैंने एक ही कम, छोटा सा कमरा था जिसमें दो ही मशीन था, तो दो मशीन से मैंने शुरुआत की स्टिचिंग सिखाने की। तो धीरे धीरे स्टूडेंट आने लगे और स्टूडेंट सामने से बोलते थे कि मैडम आपका काम बहुत अच्छा है, मैंने यहाँ पे इतना मतलब दो क्लास मैंने ऑलरेडी ज्वाइन किया है, पर फिर भी आपके क्लास में मुझे जो सेटिस्फेक्शन चाहिए वो मिल रहा है, जो सीखना है वो प्रॉपर मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो वैसे मुझे कॉन्फिडेंस आने लगा। तो वैसे धीरे दो, दो या तीन महीने में ही हमें बड़ा क्लास की, बड़े क्लास की ज़रूरत पड़ी। तो फिर वापस मोहित ने मुझे, मुझे जो चीज़ चाहिए वो उस, उन्होंने मुझे सेटअप करके दिया, बड़ा क्लास दिया, फिर सारे मशीन, फिर हमने दस मशीन का सेटअप किया। उसके बाद वैसे जो हमारा रेगुलर कोचिंग चलता है तो वैसे ही मेरा कोचिंग भी चलता था कि सारे स्टूडेंट कोई भी टाइम पे आते थे, फिर उसको जो सीखना है वो मैं सिखाती थी। पर उसके बीच में मुझे कहीं ना कहीं पे ऐसा लगता था कि इसमें स्टूडेंट का भी टाइम वेस्ट हो रहा है और मेरा भी टाइम वेस्ट हो रहा है और मुझे उसको जो सिखाना है वो प्रॉपर मैं उसको सिखा नहीं पा रही हूँ। तो ये सारी बातें मैं मोहित से शेयर करती रहती हूँ, तो वो मुझे सपोर्ट करते थे कि यस, कि अब देखो कि आप ऐसा करो। उसके बाद उन्होंने मुझे आइडिया दिया कि हम बैच डिसाइड करते हैं कि जैसे कि हम कोई सुबह में ऐसे बैच रखेंगे, वही बैच के बस बच्चे उन वही क्लास में सीखने आएंगे। तो उसमें क्या होगा कि उसको सीखने में भी इजी रहेगा, आपको एक ही बार सिखाना रहेगा, यानी मुझे एक ही बार सिखाना है और स्टूडेंट को जो सीखना है वो भी आपको उसको इजीली समझ में आ जाएगा। जब भी हमने कोचिंग स्टार्ट किया तो हमारी फ़ी नॉर्मल ही थी, मतलब नॉर्मल फ़ी में ही हम कोचिंग सिखाते हैं। पर उसमें क्या था कि हमारे जो स्टूडेंट है वो लिमिटेड थे, पर मुझे सारे स्टूडेंट मतलब बहुत सारे स्टूडेंट को सिखाना था, तो उसके लिए हम ऑनलाइन कोचिंग को लेके गए। तो जो भी मैं ऑफलाइन में समझो कि तीस बच्चे को सिखा रही थी, ऑनलाइन में आज हमारे साथ एक हज़ार से भी ज़्यादा स्टूडेंट एक साथ में सीख रहे हैं और वो भी घर बैठे, यानी उसको कहीं पे भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी तरह से हमने मेथड को बहुत ईजी किया, क्योंकि वो घर पे सीख भी सकते हैं, उसके जो भी डाउट है वो मैं पूछ भी सकते हैं। और जो भी हमारा नॉर्मली कोचिंग है उसमें क्या होता है कि हम उसके बाद कोचिंग ख़त्म होने के बाद उसको क्वेश्चन पूछ भी नहीं सकते, पर ये सारी चीज़ उसको यहाँ पे आसानी से मिल रही थी। स्टार्टिंग में तो समझो कि हमारा फाइव थाउजेंड ऐसे मेरा पर मंथ इनकम था, पर धीरे धीरे जैसे जैसे हमारा कोचिंग बढ़ा तो वैसे हमारी इनकम बढ़ने लगी, जैसे कि टेन थाउजेंड, एटी थाउजेंड, फिर वन लाख, वैसे वैसे हमारी इनकम ज़्यादा होने लगी। फिर हमें ऐसा लगा कि यही कोचिंग को हम बिजनेस में भी परिवर्तन कर सकते हैं। और जब मैंने बिजनेस में ग्रोथ देखा तो कहीं ना कहीं पे मुझे वो मेरी पुरानी लाइफ भी याद याद आती थी। जैसे कि तब मैं मेरा ये सारी चीज़ नहीं कर सकी जो आज मुझे जो भी मेरा सपना था वो मैं आज मेरे सपने को मैं पूरा होते हुए देख रही थी। मैं पहले इतनी ओपन माइंड नहीं थी, मतलब मुझे कोई ना चीज़, मतलब मैं बहुत डरती थी, मैं पहले बोल भी नहीं सकती थी, मतलब किसी के सामने अगर मुझे बोलना है तो मुझे बहुत डर लगता था। पर आज मेरे क्लास में समझो कि एक हज़ार भी बच्चे हैं तो क्लास में इजीली ले सकती हूँ। और ये सारी चीज़ पॉसिबल हो पाई मोहित की वजह से, क्योंकि वो मुझे एक एक पॉइंट में वो मुझे बताता रहता था कि यही काम को ऐसे करना है, उसको ऐसे करना है। हमारी जो भी प्रॉब्लम है उसको हम एक पहाड़ के जैसे देखना है। आप जितना जल्दी ऊपर चढ़ोगे, आप जितना जल्दी उसका सामना करोगे, उतना ही आप आगे बढ़ोगे। जैसे आप यही सारी चीज़ मेरी लाइफ से भी रिलेट कर सकते हो। जैसे कि मेरी एज अभी ट्वेंटी थ्री है, तो ट्वेंटी थ्री की एज में मेरी शादी भी हो गई है, मेरा एक बच्चा भी है जो आज छः महीने का है। तो ये सारी चीज़ हम जितनी जल्दी करेंगे उतना ही हम बिजनेस में टाइम दे पाएंगे। अब हम आपको बताएंगे कि यहाँ से हम Shark Tank में कैसे पहुँचे और Shark Tank में आने के बाद हमारे बिजनेस में कितना बदलाव आया। और अब मेरे साथ मोहित भी आएंगे और हम दोनों आपको Shark Tank की कहानी बताएंगे।
तो अब शुरू करते हैं Shark Tank की कहानी। Shark Tank की कहानी हमारी एक रोलर कोस्टर राइड से कम नहीं रही है। वहाँ पे हमने बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे। Shark Tank पे जाने के वक्त एक्चुअली मेरा दो महीने का बेबी था, तो हम उसको भी साथ में लेके गए थे, लेकिन Shark Tank की टीम बहुत ही सपोर्टिव थी, तो उन्होंने हमने सारे एस्पेक्ट में बहुत अच्छे से गाइडेंस दिया, जिसकी वजह से मेरी पिच एकदम यूनिक सी हो गई और मेरा प्रेजेंटेशन भी बहुत ही बढ़िया सा रहा। Shark Tank पे जो हमें सबसे अच्छा कॉम्प्लीमेंट मिला वो मुझे ये लगा है कि जो मैं प्रिया मैम को प्रिया मैम कह के बुलाता हूँ, तो अनुपम मित्तल जी ने भी वही बोला कि अब से मैं भी इनको प्रिया मैम कह के बुलाऊंगा, तो वो मुझे सबसे अच्छा लगा था। क्योंकि जिस तरीके से मैं इस बिज़नेस को देख रहा हूँ तो मुझे ये लगता है कि ह्यूमन एम्पावरमेंट होना ही चाहिए अपने देश में। मेरी आस्क थी 1.3 करोड़ फॉर 5% इक्विटी और अनुपम मित्तल एंड अमित जैन दोनों की ओर से मुझे डील मिली थी 50 लैक्स इन इक्विटी, बाकी का लोन। एक दूसरा ऑफर भी मिला था कि 1.3 करोड़ पूरा ही इन रॉयल्टी एंड आपको हमें 2.6 करोड़ करके देना है। तो दो ऑफर थे मेरे पास। मेरे को जब टाइम मिला कि मैं इस चीज़ के ऊपर एनालाइज कर पाऊँ, तो मुझे Shark Tank से मतलब बाहर जाने का मौका मिला, मेरे सिस्टर इन लॉ से बात करने का मौका मिला। तो एक्चुअली सबको यही लगा था कि हम ऑफ़र एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन आ, मेरे को मतलब सजेशन भी सब जगह से यही मिला कि हाँ ये रॉयल्टी वाला ऑफ़र हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। फिर जब मैं वापस मंच पे आया तो मैंने एक काउंटर ऑफर भी किया कि 1.3 करोड़ फॉर 5% ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं हो सकता है तो, लेकिन 50 lakhs in equity for six पर फॉर सिक्स परसेंट एंड बाकी का ठीक है लोन चलेगा। तो अनुपम मित्तल जी ने मेरे को वापस से रिवाइज ऑफर किया कि 9% पे हम करेंगे तो वो मुझे मंजूर नहीं था, क्योंकि ऑलरेडी उस टाइम पे मेरा सेल जितनी मेरी आस्क थी उसके करीब करीब मेरा सेल हो रहा था, एक करोड़ के आसपास तो मेरे बिजनेस का सेल ऑलरेडी था। तो मेरा मकसद यही था Shark Tank को लेके कि वहाँ से हमें शार्क्स से, शार्क्स की मदद से हमें गाइडेंस मिले, हम आ, उनके गाइडेंस की मदद से हम आगे बढ़ पाए।
तो इन्हीं कारणों की वजह से हमने Shark Tank की डील नहीं ली। पर जब भी हम Shark Tank से वापस आए तो बहुत सारा बदलाव हो चुका था। जैसे कि बहुत सारे मैसेजेस आने लगे स्टूडेंट के कि अब मुझे एक क्लास करना है, ऐसा क्लास, एक फुल कोर्स की डिटेल, वो सब कुछ। फिर और सारे भी हमें मैसेजेस आ रहे थे जैसे कि कोलोब्रेशन के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए। और वहाँ पे जाने के बाद हमें बहुत सारे हमारे स्टूडियो में भी चेंज हुआ, जैसे कि वो हमारा सेटअप, क्लास लेने का तरीका, वो सब कुछ हमने वहाँ से सीखा। हमने शार्क की ऑफर को ठुकराया, पर देखो कि उसने हमने उसके हमने बहुत सारे फीडबैक को अपनाया है, उसकी वजह से हमारे बिजनेस में बहुत सारे चेंज आए हैं।
जो एक बहुत बड़ा चेंज हमारे बिजनेस में आया है वो ये है कि पहले हमारी टीम सिर्फ सात लोगों की थी। जैसे हमारा, मैं Shark Tank पे भी बोला था कि हमारा प्रॉफिट 44% है, तो तब हमारी टीम ऑलरेडी सात सात लोगों की ही थी। अभी राइट नाउ हमारी टीम में मैं ये चाहता हूँ कि जैसे प्रिया मैम सिखा रहे हैं उस तरी, उस तरीके की अलग अलग और फैकल्टी आए। स्टिचिंग का काम अगर हम सिर्फ सिखा रहे हैं तो हम illustration, drawing, sketching, fashion designing के सारे सब्जेक्ट को हम कवर करें, सारे सब्जेक्ट के ऊपर एक एक फैकल्टी को बिठाए, जो मार्केट के जो ये प्रॉब्लम है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग स्टेटमेंट जो हम स्टिचिंग का सोल्व कर रहे हैं कि ना तो जो आपको स्टिचिंग क्लास में सीखने को मिल रहा है वहाँ पे नहीं, और यहाँ पे जो फैशन डिजाइनिंग कॉलेज में भी आपको नहीं सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, तो दोनों का मिक्स एंड मर्ज करके जो हमने मेथड्स एंड टेक्नोलॉजी इंप्रूवमेंट किए हैं स्टिचिंग के फील्ड में, इस तरीके से मैं सारे प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करूंगा अलग अलग सब्जेक्ट में, और उस तरीके की फैकल्टी को हम तैयार करेंगे, उनको ट्रेनिंग देंगे, जो अभी हमारे बैकएंड में काम चल रहा है। राइट नाउ हमारी टीम 40 मेंबर्स की हो चुकी है और बिल्कुल इसकी वजह से हमारे प्रॉफिट पे भी थोड़ा असर पड़ा है। अभी हम हम थोड़ा बर्निंग करने लगे, थोड़ा मार्केटिंग एक्सपेंस की वजह से हमारा प्रॉफिट 20 टू 25% के बीच में रह गया है, लेकिन इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हम एक्चुअली हम ये चाहते हैं कि हम ह्यूमन एम्पावरमेंट को आगे बढ़ाएं, हमारे साथ में ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स जुड़े जिनको स्टिचिंग का नॉलेज मिले और फैशन डिजाइनिंग का नॉलेज भी बहुत अच्छी तरीके से मिले। जब हमने बिजनेस स्टार्ट किया तो पहले साल का हमारा टर्नओवर एक्चुअली 25 लाख रुपीज़ ही था। सेकंड ईयर 2021 का हमारा 25 25 लाख रुपीज़ था। 2022 में हमने किया 78 लाख रुपीज़। 23 में जब मैं Shark Tank में गया, जो ये साल चल रहा है, तो जब मैं Shark Tank में गया तब हमारा 2 करोड़ हो चुका था और राइट नाउ अभी हमारा हो चुका है 6 करोड़, जो मैंने वहाँ पे कमिट किया था कि इस साल हम पूरा करेंगे। और अभी मार्च बाकी है तो ये ये शायद अप्रोक्सीमेटली साढ़े सात आठ करोड़ पे क्लोज हो सक हो सकता है।
तो ये हमारी कहानी है। हमने दो मशीन से शुरुआत की थी, आज हमारा बिजनेस बहुत बड़ा हो चुका है। जब आप कोई काम प्योर मन से करते हो, आपका इंटेंशन सही होता है, तो आपका बिजनेस आगे बढ़ता ही है और आपको सफलता जरूर मिलती है।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।